Exercise 7.2 question number 7 कह रहा है A B C is a right angle triangle. Right angle triangle क्या होता है? जब वो 90 डिग्री का होता है। क्या होता है? 90 डिग्री का एंगल होता है। कह रहा है in which angle A is 90 degree. Angle A कितने का है? 90 डिग्री का है। कह रहा है कि एंगल ए 90 डिग्री का है। हम इसको ट्रायंगल को ड्रॉ कर लेते हैं। आप एंगल ए यहीं शो करोगे क्योंकि उसने साफ साफ क्लियर बोला है कि एंगल ए हमारा 90 डिग्री का है, तो ए हम यहाँ शो करेंगे। आप बी और सी जहाँ दिल करे आप वहाँ लिख सकते हो। यहाँ बी लिखना चाहते हो बी लिखो, सी लिखना चाहते हो तो सी लिखो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। कह रहा है ए बी इक्वल है A C, A B, A B ये और ए सी इक्वल है, और हमें फाइंड करना है एंगल बी और एंगल सी, एंगल बी और एंगल सी फाइंड करना है। बहुत सिंपल है। अगर ये दोनों इक्वल है, वो तो आपको इससे पहले वाले क्वेश्चन में करता है, अगर दो साइड इक्वल होते तो दोनों एंगल भी इक्वल होंगे, ऑब्वियस सी बात है। साफ साफ पता लग रहा है 45 45, क्योंकि अगर ये 90 है, इन दोनों का सम 90 होना चाहिए, तो 45 45 बढ़ जाएगा। लेकिन हमें करके दिखाना है, हम प्रॉपर करके दिखाते हैं। देखो सबसे पहले हमें क्या लिखना है, गिवन। हमें गिवन क्या दे रखा है? हमें गिवन है कि ए बी बराबर है A C and angle A equal to 90 degree. ये दे रखा है एंगल ए बी बराबर है ए सी और एंगल ए हमारा 90 डिग्री दे रखा है। और हमें करना है फाइंड। फाइंड क्या करना है? Angle B and angle C, angle B और एंगल सी हमें फाइंड करना है, बी और सी। अच्छा, अगर हम देखेंगे तो हमें क्या दे रखा है, सबसे पहले हमें गिवन क्या है भाई, ये और ये दोनों इक्वल है, साइड इक्वल है, तो दोनों एंगल इक्वल होंगे कि नहीं होंगे? होंगे। तो हम लिखते हैं इन ट्रायंगल ए बी सी हमें क्या दे रखा है, ए बी बराबर है ए सी, ए बी बराबर ए सी हमें गिवन दे रखा है। अगर गिवन दे रखा है तो एंगल बी बराबर होगा एंगल सी। रीजन क्या होगा? Angle opposite to equal side, angle opposite to equal side. Angle किसके अपोजिट है? इक्वल साइड के। Angle opposite to equal sides, are equal लिखना चाहो तो लिख सकते हो, नहीं तो इतना भी छोड़ सकते हो। अगर लिखना चाहो तो आर इक्वल लिख सकते हो, आर इक्वल ये भी लिख सकते हो, ठीक है, उतना छोड़ सकते हो। अच्छा, मैंने आपको ये प्रूफ करके दिखा दिया कि ये दोनों क्या है, इक्वल है, ये प्रूफ करके दिखा दिया। अब हम क्या करेंगे, in triangle again, Again in triangle A B C, वापस देखते हैं इन ट्रायंगल ए बी सी में angle A plus angle B plus angle C, angle A plus angle B plus angle C equal to 180। Angle sum property, simple सी बात है भाई, ट्रायंगल का सम कितना होता है, angle A plus angle B plus angle C, तीनों का सम कितना होगा, 180 होगा। और एंगल ए हमें कितना दे रखा है, ये हमें गिवन है 90, उसने बोला था राइट एंगल 90 है हमारे पास। और बी और सी क्या है हो गए, दोनों को मैंने इक्वल प्रूफ कर दिया, इसको इक्वल कर दिया हमने, इसको 1 ले लो, angle B plus angle B 180, हम लिख सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। फर्स्ट से देख लो जी, बी और सी इक्वल है, ठीक है, या तो लिख दो बी इक्वल टू सी, ये भी लिख सकते हो, यहाँ पे लिख दो बी इक्वल है एंगल सी, ये भी लिख सकते हो, फ्रॉम फर्स्ट में दे रखा है। देखो ये दे रखा है ना बी और सी इक्वल है, तो मैंने सी की जगह बी लिख दिया, बी और सी इक्वल है और मैंने क्या कर दिया, बी और सी इक्वल है तो सी की जगह बी लिख दिया, मैं दोनों लिख कुछ भी लिख सकता हूँ। अब 90 को उधर ले जाओ, 180 माइनस 90 और बी और B two angle B, two angle B equal to में ये हो गया 90। अब इसको यहाँ पे डिवाइड कर दो, एंगल बी कितना हो गया 90 बाई टू, यानी कि एंगल बी हमारे पास हो गया 45। अब एंगल बी 45 हो गया तो एंगल सी, तो दोनों इक्वल हैं, दोनों इक्वल हैं, तो इसलिए हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ की जगह यहाँ लिख रहा हूँ, इसलिए एंगल बी बराबर एंगल सी बराबर है 45 डिग्री। ऐसे लिख के आंसर लिख देना, ख़त्म, बस ख़त्म। सिंपल सा है इसके अंदर, कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में। तो आप करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ बढ़ते हैं।